अब बात करेंगे दुनिया की खास तोर पर इस्राइल इस्राइल गाजा और दक्षिन लेबनान के अलावा बीरू तक लगातार हमले कर रहा है इस्राइल के हमले के जवाब में हिजबुला ने ड्रोन से मिसाइल दागी लेकिन युद में इस्राइल को बड़ा जटका नेटो के तीन देशों ने दिया तुर्की के प्रेसिडेंट एर्दवान के दाओं से इस्राइल बहुत बड़ी मुश्किल में घिरता जा रहा है देखिए I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach. And that's true of the entire Middle East. And some other Western readers are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them. अकेला इस्राइल साथ फ्रंट पर बरावर की मार चल रही है. लेकिन नेतन्याहु को जिन देशों से युद्ध में साथ की उमीद थी, वो भी एक एक कर रुक बदलते जा रहे हैं. नेतन्याहु का ये गुस्सा, ये जुन्जलाहट यूं ही नहीं. फ्रांस ने इस्राइल को हत्यार सप्लाई तक थप कर दी है. युद्ध में साथ देने की बात तो दूर है. जिसके बाद नेतन्याहु फ्रांस पर फट पड़े हैं. मैकरों को घरी खोटी सुनाने भर पर बात खत्म नहीं हुई है. ब्रिटेन ने सिगनल दिये हैं कि इसराइल का साथ देने की ताकत फिलहाल उसमें नहीं. ब्रिटिश पीम कीर स्रार्मन ने इसराइल से सैयम की अपील की है. साथ ही ये भी क्लियर किया कि ब्रिटेन को घाजा युद से नुकसान हुआ है. यानि नेटो के तीन ताकतवर देश इसराइल से दूरी बनाते दिख रहे हैं. इसमें पहला देश है तुर्की जिसने पहले ही इसराइल के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है. दूसरा फ्रांस जिसने इसराइल के हत्यार सप्लाई रोक कर नेतन याहू को सेट बैक दिया है. तीसरा ब्रिटेन जो इरान इसराइल युद्ध से दूरी बनाने की दुहाई दे रहा है. नेटो फोर्सिस के 32 देशों में ये तीन देश ऐसे हैं जिनकी सहन ने शमता सिर्फ अमेरिका से कमा की जा सकती है. इन जैसे कैई और देश हैं जो इसराइल के लिए अपना नुकसान नहीं जेलने का बाहाना बना सकते हैं. तो क्या सिर्फ अमेरिका ही इसराइल को बचाने आएगा इसराइल और अमेरिका मिलकर क्या अरब लीग के 22 देशों से युद्ध जीत पाएंगे इसराइल की मुश्किलें दिन बदिन बढ़ती जा रही है जिसका असर युद्ध के मैदान में साब दिख रहा है इसराइल के हमले तेज होते जा रहे है गाजा में भी और लबनान में भी इसबुल्ला दो मिसाइले मारता है बदले में इसराइल 200 धमाके कर रहा है मार कितनी तगडी है, कितनी विद्वनसक है, कितनी जोरदार ये बस बेरूत के द्रिश शे बता रहे है लड़ाई बड़ी भीशन हो रही है, इस बुल्ला फाइटर्स का दम उखरता जा रहा है सारा जोर लगा कर भी लड़ा का ग्रूप, इसराइल के आगे टिक नहीं पा रहा तस्वीर पांच अक्तूबर की रात हुए हमले की है, बेरूत हवाई एड़े के करीब, गूल्डन पलाजा पर बम परसा है जमीन फाड दमाके के बाद यहां भी शन आग लगी, आग की लपने आस्मान चूने लगी बम विस्पोर्ट ने इतनी चिंगारी उगली कि बगल का गैस स्टेशन भी जद में आ गया इसराइल ने इस इलाके में कुलाड धमाके किये, राद भर हमला होता रहा, जिसमें हिजबुल्ला को भारी नुकसान हुआ 6 अक्तूबर की सुबा इससे भी भ्यानक द्रिश्य, बेरूत में दिखाई देने लगे एक धमाका बारूत से पढ़ गया बेरूत, धुए के गुबार से आस्मान धग गया, जब धुआ चटा तो द्रिश्य, दिल दहलाने वाला था मटिया मेट हो चुकी थी, बहुमंजिला इमारत, खंडर में जिंदगी तलाश रहे थी लोग इस्राइल ने रात और दिन का फर्क मिठा कर, अब हिजबुल्ला को तभा करना शुरू कर दिया है सबसे भीशन हमले दक्षिन लिबनान में हो रहे हैं, जहां हिजबुल्ला का तनल नेटवर्क है नेतनियाहु साफ बता चुके हैं कि हिजबुल्ला के निस्तनाबूत किये बगएर ये युद्ध नहीं रुकेगा लेकिन हिजबुल्ला भी हार मानने को तयार नहीं, इरान ने नए हिजबुल्ला चीफ का नाम भी फाइनल कर लिया है बताया जा रहा है कि नया हिजबुल्ला चीफ खामनेई का खासम खास होगा हिजबुल्ला के नए चीफ का नाम इबराहीम अमीन अलसयद बताया जा रहा है इबराहीम ने 1985 में हिजबुल्ला के घोशना पत्र जिसे ओपन लेटर कहा गया उसको सारवजनिक किया था इबराहीम अमीन 1992 और 1996 में हिजबुल्ला के लोयल्टी टू दा रेजिस्टन्स ब्लॉक के तहट लिबनान की संसत के लिए चुने गए थे साल 2001 में हिजबुल्ला की शूरा काउंसिल में चुने जाने के बाद इबराहीम हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग के हेड है इबराहीम लिबनान की राजनीती में बड़ा नाम है, सबी पार्टियों में उनकी खद्र की जाती है लेकिन इबराहीम को हिजबुल्ला चीफ की गत्डी दिलवाने में जो सबसे एहम बात है वो ये कि उन्हें खामनेई का खास माना जाता है इबराहीम अमीन हिजबुल्ला और एरान के बीच कूटनीतिक संबंदों को मजबूत करने वाले लीडर बताये जाते हैं कई मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इबराहीम एरान के ज्याततर राजनाईकों से सीधे संपर्क में रहते हैं हजबुल्ला के रणनीती तैयार करने में इबराहीम अमीन का एहम रोल रहता है लिबनान और एरान के रिष्टों की एहम कड़ी इबराहीम आयातुल्ला खामनेई के एक गरीबी बताय जाते हैं नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर जेने बिराहीम अमीन का नाम सामने आया है उनका बैक्ग्राउंड इसराइल को डराने वाला है इबराहीम अमीन अलसयत लेबनान के बेका के हाउचल नभी गाउं के रहने वाले हैं साल 1981 में बेरूत की लेबनानी उनिवरस्टी से केमिस्ट्री में ग्रैजुएट अमीन विदेश में भी पढ़ाई कर चुके हैं इबराहीम ने 1984 में फ्रांस के स्टार्ट्सबर्ग उनिवरस्टी से मास्टर्स की डिग्री ली साल 1987 में उन्होंने ओर्लियन्स उनिवरस्टी से केमिस्ट्री और फिजिक्स में पिएजडी भी की